StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का StudyIQ में। तो हम लोग लेके आ रहे हैं आपके लिए दोस्तों ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस जो कि आपके आने वाले UPSC Prelims examination के लिए काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं। और उसी सीरीज में आज मैं ये वीडियो लेके आया हूँ critical species and important species in news for upcoming UPSC prelims examination 2023। और दोस्तों हम इसको कवर करेंगे 10 मिनट से भी कम समय के अंदर। तो चलिए without further do let's start with the, uh, the topic. But उसके पहले मैं आपको कुछ दिखा देना चाहता हूं कि इसमें कैसे टॉपिक्स पे क्वेश्चन भी आते रहे। सो, जैसे 2021 में सवाल आया कि हेजहॉग और मार्मोट और पैंगोलिन में ऐसे कौन से, अ, स्पीशीज हैं जो अगर आप देखें अपने आप को बचाने के लिए रोल अप कर जाते हैं। तो पैंगोलिन के बारे में पता ही है, <clears throat> हेजहॉग के बारे में लोगों को पता है, लेकिन मार्मोट के बारे में लोगों को नहीं पता था। तो ये आप तभी कर सकते हैं आंसर ऐसे क्वेश्चन जब आपको पता हो कि भाई स्पीशीज कौन है। और इसीलिए हर स्पीशी को समझने के लिए उसके हैबिटेट, उसकी अगर आप देखें जो, अ, जो एरियाज हैं जहां वो रहते हैं, अ, इनफैक्ट उनके इस कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, और साथ-साथ ये भी जानना कि भाई जैसे अभी एलिफेंट के ऊपर सवाल आया कि मैक्सिमम जेस्टेशन पीरियड जो है वो कितना होता है, एलिफेंट की जो लीडर होती है ग्रुप की वो फीमेल होती है, काविंग जो है वो सिर्फ 40 साल की एज तक कर सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस में आप एलिमिनेशन भी यूज कर सकते हैं। बट अगेन अब जैसे ये सवाल है, हाईएस्ट पॉपुलेशन जो है बता रहा है कि केरला में है एलिफेंट की, जो कि एक्चुअली गलत है। तो अगर आप इसको एलिमिनेट कर देते तो आपको सीधे सीधे ए और सी ऑप्शन मिलता। अब बाकी जो है वो आपकी प्रायर नॉलेज और कितना आपने पढ़ा है उसके बेसिस पे आप कर सकते थे। तो again this is how you can solve the question. Similarly ऐसे और भी क्वेश्चन हम लोग देखेंगे इस वीडियो में, but let's start with the species. तो हम लोगों ने इसको इस तरीके से कंपाइल किया है कि जो इंपॉर्टेंट स्पीशीज है जो हमें लगता है एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है उनके बारे में बात करेंगे। साथ साथ जो है, अ, उनके हैबिटेट, उनके आईयूसीएन स्टेटस, साइट्स की जो लिस्ट है अपेंडिक्स 1 में है, हाईएस्ट प्रोटेक्शन है, या वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर उनका किस लेवल का प्रोटेक्शन मिला हुआ है, क्या वो शेड्यूल 1 या शेड्यूल 2 स्पीशीज भी है। तो इसके बारे में हम लोग और भी डिटेल में ऐसे सेवरल टॉपिक्स पे बात करेंगे, बट आज का फोकस है हमारा इस वीडियो में वो है स्पीशीज न्यूज। तो पहली जो स्पीशीज है वो है कैराकल। एक्चुअली ये बिल्ली की तरह दिखती है, majorly Africa, Middle East, Central Asia में मिलेगी। रिसेंटली अभी ये न्यूज में आई थी क्योंकि राजस्थान में आप देखेंगे इसको डोमेस्टिकेट करने के लिए बांध के रखा जा रहा है, जिसकी वजह से इनकी पॉपुलेशन काफी ज्यादा endangered हो रही है, तो क्रिटिकली, Critically endangered कैटेगरी में है। Similarly Kolar leaf nose bat जो है ये भी कोलार डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका से आती है, Critically endangered है। इस तरीके से कुछ ये दिखती है। फोटोग्राफ डालने का मेन कारण दोस्तों ये है कि अगर आप देखें तो स्पीशीज अपने आप में एक फैक्चुअल टॉपिक है और उसमें जब तक आप इमेजेस से नहीं पढ़ेंगे आपको याद नहीं रहेगा, और इसीलिए ये <clears throat> बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप इसको इस तरीके से याद करें। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नंबर्स बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हो रहे हैं, सरकार का बहुत ज़्यादा फोकस है, अ, इन स्पीशीज़ को रिवाइव करने के लिए। 50 से भी कम अगर आप देखें इनके नंबर्स हैं।
हाई मतलब आप देखें काफ़ी ज़्यादा आप देखेंगे बिगेस्ट बर्ड की कैटेगरी में आता है, वेट होने के कारण फ्लाई भी नहीं कर सकते काफ़ी दूर तक। और एंडेमिक टू इंडिया राजस्थान, अब अगर आप देखें Prelims में काफ़ी बार इसके ऊपर सवाल आ चुका है। uh, जो डेजर्ट नेशनल पार्क है गुजरात में, जनरली ग्रासलैंड्स में आपको मिलते हैं, तो हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन है। सिमिलरली हिमालयन ब्राउन बेयर जो है ये सिर्फ पाकिस्तान, इंडिया, तिब्बत और भूटान में मिलता है। ये भी अगर आप देखें Critically endangered species में आता है। वल्चर्स की बात करें, आजकल रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहती हैं। जैसे अगर आप देखें इंडिया में नौ स्पीशीज आती हैं, white rump, slender billed, long billed, red headed vulture, Egyptian vulture जो कि अगर आप देखें endangered है, Himalayan griffon, cinereous vulture, bearded vulture and griffon vulture. तो ये generally desert, savanna, grasslands and mountain ranges में मिलेंगे। और इनके अगर आप देखें रिसेंटली न्यूज़ में आया था जहाँ पे एक वल्चर की फोटोग्राफ ली थी यूपी में, लोगों ने क्या किया था उसके विंग्स एक्सपैंड करके परेशान करने की कोशिश करी। तो, तो ये सब चीज़ें न्यूज़ में आती रहती हैं, जिस वजह से कहीं ना कहीं एग्जामिनर को मौका मिल जाएगा आपको उसके बारे में सवाल पूछने के लिए। सिमिलरली अफ्रीकन एलिफेंट्स की बात करें तो सब Saharan African elephants critically endangered है। एशियन लेकिन अगर आप देखेंगे endangered कैटेगरी में आती हैं और मेजरली वेट ट्रॉपिकल एवरग्रीन, इसीलिए आप देखें असम, कर्नाटका, यहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन आपको देखने के मिलेगी एलिफेंट्स की इन इंडिया में। इंडियन पैंगोलिन और चाइनीज पैंगोलिन कोविड के टाइम में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे। ये अगर आप देखें endangered है, ये Critically endangered है। दोनों के स्केल के कलर अलग हैं, ये थोड़ा बड़ा होता है साइज में कंपैरेटिवली, ये डार्कर कलर का होता है। सिमिलरली बुगोन लिचोलिया जो है ये अरुणाचल प्रदेश में Critically endangered एक बर्ड की स्पीशीज है। नॉर्दर्न रिवर टेरापिन एक टर्टल की स्पीशीज है जो आपकी साउथ एशिया में मिलती है, Critically endangered कैटेगरी में आती है। टाइगर के बारे में बात करें, डाइवर्स हैबिटेट में मिलेंगे। There are thirteen tiger range country जहां पे टाइगर फ्रीली रोम करते हैं। इनका टी एक्स टू प्रोग्राम चल रहा है जिसमें भारत ने बहुत अच्छा किया है, अवार्ड मिला है, टाइगर की पॉपुलेशन डबल हो गई है। Endangered कैटेगरी में आता है, अपेंडिक्स वन और शेड्यूल वन स्पीशीज है। फिर <clears throat> लेसर फ्लोरिकन की बात करें, एंडेमिक है, ये भी endangered species है, सब कॉन्टिनेंट में मिलेगी। एशियाटिक लायन मोस्टली आप देखेंगे गिर में मिलते हैं, endangered कैटेगरी में फिर भी आते हैं। उसके अलावा हिमालयन ट्रिलियम जो है ये जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, अफगानिस्तान में endangered species है। टेम्परेट सब अल्पाइन जोन में ये पौधा मिलता है। गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ, देखेंगे UPSC एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सुसु भी इसको बोला जाता है, दे आर एक्चुअली ब्लाइंड। और <clears throat> रिसेंटली अगर आप देखें तो इनके कंजर्वेशन में बहुत ज़्यादा एफर्ट जो है जो है सरकार उठा रही है। Endangered कैटेगरी में आते हैं, अपेंडिक्स वन शेड्यूल वन स्पीशीज है। देन डेनिसन बार्ब एक मछली है जो केरला और कर्नाटका में मिलती है, endangered है। ग्रे सैंडल लॉरिस जो है ये सदर्न इंडिया और श्रीलंका में मिलता है, Endangered species है। ब्लैक नेक्ड क्रेन ये तिब्बतन प्लेटू में मिलेगा आपको, नियर थ्रेटेंड स्पीशीज में ये कैटेगरी में आता है। देन मलायन, जो मलायन जायंट स्क्विरल है ये बांग्लादेश, नॉर्थ इंडिया, म्यांमार यहाँ पे मिलेगा, नियर थ्रेटेंड है। और ये कैसरे हिंद, ये एक्चुअली में अरुणाचल प्रदेश की स्टेट बटरफ्लाई है। अगर आप देखेंगे इसके विंग के कलर जो है वो भारत के ट्राई कलर से मिलते हैं, इसीलिए इसका नाम कैसरे हिंद रखा गया। काफी बड़ी बटरफ्लाई की स्पीशीज है, थ्रेटेंड कैटेगरी में है और साउथ ईस्ट एशिया में भी मिलती है। उसके अलावा देखें स्पॉट बिल्ड पेलिकन और ग्रे पेलिकन इनहेबिट करती है shallow low land fresh water, near threatened है। हिमालयन सेरू जो है एक तरीके से अगर आप देखें ये गोट की स्पीशीज है जो हाई ऑल्टीट्यूड में मिलेगी आपको two thousand to four thousand metre, but vulnerable है।
फिशिंग कैट <clears throat> थोड़ी ग्रम्पी से लग रही है, बट जनरली आप देखेंगे ये बड़े तेज होते हैं, वेटलैंड और ग्रोव मैनग्रोव हैबिटेट्स में मिलेंगे, endangered है। देन जायंट लेदरबैक टर्टल जो है ये ऑल ओशन में मिलेंगे एक्सेप्ट <clears throat> जो बहुत ठंडे होते हैं जैसे कि Arctic and Antarctic, vulnerable species कहलाते हैं। इंडियन स्टार टॉर्टोइज, इनके जो शेल है स्टार शेप में रहते हैं, वल्नरेबल स्पीशीज है, जनरली आपको moist deciduous forest and sand dunes में मिलेंगे। देन हुबुरा बस्टर्ड एक और बर्ड की स्पीशीज है जो एरिड क्लाइमेट में मिलेगी, mostly Middle East and Arabian Peninsula में, बट वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। लेपर्ड मोस्टली हर जगह आपको मिल जाएंगे, वल्नरेबल है। हिमालयन ये वाइग्रा जो है endemic to Himalayan Tibetan plateau है, फाउंड उत्तराखंड, पिथौरागढ़, मल्टीपल यूजेस होते हैं इसके। देन वॉल्टरिंग एल्बेट्रॉस जनरली आप देखें वल्नरेबल स्पीशीज है। ऑलिव रिडली बहुत इंपॉर्टेंट है, mostly found in warm waters of the Pacific Atlantic. इनकी जो मास नेस्टिंग साइट है अरिदाबा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है गाड़ी मठ सेंचुरी में। तो <clears throat> इसी से रिलेटेड दोस्तों हम और बात करेंगे, बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसे डिटेल प्रोग्राम हम लोग अपने फाउंडेशन बैचेस में करते हैं और, और भी जो हमारे StudyIQ के प्रोग्राम है तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे पी टू आई प्रोग्राम हमने लॉन्च किया है, बाईस अप्रैल से चालू हो रहा है सुबह आठ बजे, इसमें हम लोग Prelims to Interview तक आपकी तैयारी करेंगे। मेंस रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम है और इसमें अगर आप देखेंगे ये शेड्यूल है सब्जेक्ट्स का, आप इसमें देख सकते हैं, सारी चीज़ें एंड टू एंड कवर करी जाएंगी। और जैसे ही आप इसमें कोड लगाएंगे डीप लाइव, आपको इंस्टेंटली डिस्काउंट मिल जाएगा थर्टी, थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा का, और इसके साथ आप चाहें तो ऑप्शनल भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, इस क्यू आर कोड को स्कैन करके आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।